हे नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel the big bull 420 पर। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं निफ्टी, Banknifty और Finnifty के बारे में। कल मंडे ट्यूसडे मार्केट है, कल मार्केट के क्या मूवमेंट हो सकते हैं, कल Finnifty एक्सपायरी, एक्सपायरी के दिन क्या मार्केट का मोमेंटम हो सकता है। आपके लिए आज के आज के लिए एग्जैक्टली मंडे मार्केट के लिए जो मैंने एनालिसिस वीडियो बनाया था, क्या मार्केट आज उस पर काम किया नहीं किया, आज का मार्केट कैसा रहा, ये सारे कॉन्सेप्ट अपन इस Market Analysis में देखेंगे। अगर आप हमारे साथ नए जुड़े हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट कर लीजिएगा। सबसे पहले यहाँ बात कर लेते हैं Banknifty के बारे में। Banknifty क्या स्थिति, किस प्रकार का पूरा Banknifty रहा है, ठीक है गाइस। तो एक चीज़ और मैं आपको पहले यहाँ क्लियर कर देता हूँ, वो ये है कि आज का मार्केट के लिए मेरा क्या व्यू था एग्जैक्ट अगर बात की जाए, सुनिएगा। आई एग्जैक्टली सेड लाइक अगर मार्केट ये जो अपना लेवल है जो कल का क्लोजिंग था, ठीक है ना, तो अगर कल मार्केट आपका लाइक ये वीडियो मैंने आई थिंक सैटरडे को बनाया था, सैटरडे संडे को मंडे के लिए, आज मंडे मार्केट, ये पूरा मंडे मार्केट है, तो समझिएगा अपन सिर्फ एक ही कंडीशन में यहां से बाइंग में जाने का था प्लान अपना, वो क्या था, कौन सा भी नहीं था, अपन बाइंग में जाने ही वाले नहीं थे। फिर भी मार्केट बाइंग गया, तो यहां से क्या ये है इसका मतलब कि अपना एनालिसिस रॉन्ग हुआ? The answer is no. View क्या थे, फ्लैट ओपन होगा, ब्रेकडाउन करेगा, मार्केट में अपन सेलिंग करेंगे। गैप डाउन ओपन होगा, मार्केट में सेलिंग करेंगे। गैप अप ओपन होगा जैसा कि मार्केट हुआ, तो इस कंडीशन में मार्केट की संभावना प्रोबेबिलिटी हाई यही थी कि साइडवेज होगा, यही थी। मार्केट ओपन होता है, फर्स्ट ही कैंडल एक बहुत स्ट्रॉन्ग बाइंग कैंडल अपनों को शो हो जाता है। यहां से जरूर मार्केट आपका लोअर लो लोअर हाई का फॉर्मेशन क्रिएट किया, लेकिन इस ट्रेंड को तोड़ते हुए कहीं ना कहीं मार्केट एक ऑपोजिट डायरेक्शन में ओपन होता है, गैप अप ओपन होता है डाउन ट्रेंड में। अगर डाउन ट्रेंड चल रहा है इस प्रकार का, तो इसी में अगर आप एक गैप अप ओपन देखो और यहीं से एक स्ट्रॉन्ग बेरिश कैंडल बनती तो मैं अगली ही कैंडल में पुट ले लेता, मजाक नहीं कर रहा हूं। लेकिन यहाँ पे डाउन ट्रेंड में एक स्ट्रॉन्ग बुलिश कैंडल दिखी, ना तो अपन इस पर्टिकुलर कैंडल के हाई पे एंट्री ले सकते हैं ब्रेकआउट वगैरह पे। रीजन था बहुत क्लियर कि भैया ट्रेंड डाउन है, उसके अकॉर्डिंग मार्केट की जो स्थिति है, ठीक है, वो ये लेवल्स थे, 43,000 का लेवल था, तो यहीं कहीं बाइंग बनती भी नहीं थी, ये स्विंग था। So there are lot of things जो मार्केट में अपनों को चाहिए था, वो था एक रिट्रेसमेंट। अपन एक रिट्रेस मिल जाए मार्केट में बाइंग कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। और वैसे तो मार्केट का अपनों ने जो Market Analysis में व्यू दिया था वो था साइडवेज, ठीक है। अपन मार्केट में पहला मोमेंटम ऑब्वियस बात है ये वाला थोड़ा सा अपनों ने अवॉइड किया, रीजन था अपनों को स्विंग नहीं मिला और कन्विक्शन था नहीं क्योंकि ट्रेंड ऑपोजिट चल रहा था, ठीक है। देन जब मार्केट स्विंग क्रिएट किया, ऊपर गया और ये हाई ब्रेक करने पे असक्षम रहता है, तो यहाँ पे बहुत क्लियर हो जाता है, मैंने जैसा बोला कि मार्केट एक ट्रेंडी मार्केट होता है, उसके अगले दिन गैप अप हो जाता है मार्केट, तो मोस्ट प्रोबेबिलिटी यही होता है, साइडवेज होता है, रीजन होता है। यहाँ के जो, यहाँ से मार्केट में एक सी को सेल किया जाता है, यहाँ से मार्केट में एक पी को सेल किया जाता है, और ये मार्केट का एक बहुत अच्छा क्या बन जाता है, ऑप्शन सेलिंग का जोन बन जाता है। वही मार्केट आज हुआ, अपार्ट फ्रॉम लाइक दिस, ठीक है, ये मोमेंटम के, और ये बहुत बड़ा मोमेंटम था, छोटा मोमेंटम नहीं था। सो ठीक है, एक्सेप्ट इट कि हाँ ये कहीं ना कहीं अनएक्सपेक्टेड हुआ मार्केट में। बाकी ओवरऑल अच्छा है। मार्केट यहाँ से वापस आज अपनों को एक चीज़ तो शो किया कि भैया यहाँ से वापस मार्केट एक कहीं ना कहीं एफर्ट मारा है बाइंग करने का। अपना जो मार्केट का मोमेंटम है, अभी अपन मार्केट जो है पॉजिटिव अपने आप को लेके क्लोज हुआ है। आज से वापस अपन मार्केट को थोड़ा सा एक रेंज में सबसे पहले मैं क्लियर कर देता हूँ। अब चलते हैं डे टाइम फ्रेम पर, अपने के लिए कल का मार्केट के लिए क्या व्यू होने वाले हैं इसकी चर्चा कर लेते हैं। बहुत सारे कमेंट आते हैं सर बैंक निफ्टी को इतना खींच देते हो कि भैया निफ्टी फिन निफ्टी बचते ही नहीं है। तो आप देखो बैंक निफ्टी को मैं सिर्फ समझाने का तरीका बता रहा हूँ, आप समझ तो आप इसको निफ्टी में भी समझो, बैंक निफ्टी में भी समझो, फिर निफ्टी में भी समझो, डिपेंड्स ऑन यू, आप तरीका समझो मैं बता क्या रहा हूँ, ठीक है। तो हाँ जी, ओवरऑल हुआ क्या है, कल का जो लास्टली मार्केट था आपका फ्राइडे मार्केट, उसी के अंदर आज का पूरा कैंडल आ चुका है। ये रेंज हमारे लिए one of the most important range अभी हाल फिलहाल में होने वाली है। मार्केट एक रेंज में, इसमें कोई दो राय नहीं है। बहुत ज़्यादा अपन मार्केट में किसी वन साइडेड कन्विक्शन लेके हाल फिलहाल नहीं जा सकते जब तक मार्केट अपना ये जो एक स्विंग क्रिएट करके बैठा है ये ब्रेक ना करे। ओके, वो दूर है अभी, तो यहाँ से अपना हाल फिलहाल में स्ट्रॉन्ग व्यू क्या होने वाला है, इसको 15 मिनट टाइम फ्रेम पर ले लेता हूँ, सारे यहाँ से लेवल्स हटा देता हूँ और अपन मार्केट में कल के लिए किस प्रकार चलने वाले हैं, कल के मार्केट में क्या मोमेंटम अपन एक्सपेक्ट कर रहे हैं मार्केट से, वो चीज़ें देख लेते हैं। ओके, ऑन एंड एवरेजली एक लेवल मैं आपको दे रहा हूँ एग्जैक्ट फोर्टी थ्री थाउजेंड, तैंतालीस हज़ार चार सौ का एक लेवल है, forty three thousand four hundred का एक लेवल है। इफ मार्केट लाइक अगर आपका इसी रेंज में ओपन होता है, इसी रेंज में जब नीचे से एक ट्रेंड लाइन चल रहा है, मैं वो लगा देता हूँ आपके लिए। ओके, ठीक है, आपका अगर मार्केट जो है इस रेंज में ओपन होता है कहीं ना कहीं, देन अगर आज का जो डे हाई इसने क्रिएट किया इसका ब्रेकआउट कर रहा है, मार्केट में अपन एक बाइंग की ओर चलेंगे, क्वांटिटी थोड़ा कम कम लेके चलेंगे, लेकिन हाँ मार्केट में अभी पुट में जाने का समय नहीं है। पुट में कब जाएंगे, पुट वाला मार्केट कब आएगा, वो एग्जैक्टली मिनिमम आप लेके चलना, कम से कम आपका फोर्टी थ्री थाउजेंड, फोर्टी अराउंड का लेवल है, तैंतालीस हज़ार चालीस अराउंड का लेवल है, इसके नीचे अपन मार्केट में पुट वगैरह देखेंगे, उसके पहले नहीं, ठीक है। याद रखिएगा इस चीज़ को, क्योंकि मार्केट स्विंग तो ये भी क्रिएट कर चुका है, ये भी एक लाइक ये ब्रेकडाउन हो तो पुट में जाए वो वाली बात हो जाएगी, लेकिन हाँ स्थिति है राउंड लेवल है, लाइक मल्टीपल टचेस है इस लेवल पे, तो अपन इसके नीचे थोड़ा बहुत बेरिश हो पाएंगे स्थिति के हिसाब से। बाकी मार्केट में अपन बुलिश है, फ्लैट ओपन होता है बुलिश रहेंगे, एक गैप अप ओपन होता है रिट्रेसमेंट वगैरह का वेट करेंगे और मेनली मैं मार्केट में बुलिश हो जाऊँगा जब मार्केट आपका तिरालीस हज़ार सात सौ बीस का लेवल है forty three thousand seven hundred and twenty का लेवल है, इसको ब्रेक कर देगा। जब मैं मार्केट में अच्छा खासा बुलिश हो जाऊँगा, तब तक के लिए मार्केट में मेरे लिए ये दो लेवल्स आपके लिए होने वाले हैं, ठीक है। गैप डाउन ओपन होता है, मार्केट को थोड़ा सा समझेंगे। अगर मान लो गैप डाउन ओपन हो जाता है कल, तो फिर मार्केट को थोड़ा सा टेक्निकल प्राइस एक्शन बेस पर समझेंगे, वही बेस्ट होगा। उस स्थिति में अपन बहुत ज़्यादा एग्जीक्यूशन कर नहीं पाएंगे, लेकिन हाँ बेस्ट स्थिति क्या है, फ्लैट ओपन होता है, ब्रेकआउट करता है, कंसोलिडेशन मिला है आज के दिन, फिर निफ्टी एक्सपायरी भी मोमेंटम आ सकता है अपसाइड में, ओके। इसके बाद जल्दी से बात कर लेते हैं निफ्टी फिफ्टी के बारे में। निफ्टी फिफ्टी कैसे हैं, हमारी हालचाल क्या है निफ्टी के। ओके, निफ्टी फिफ्टी अच्छा बुलिश रहा। निफ्टी अगर फिफ्टीन मिनट टाइम फ्रेम पर देखा जाए तो कुछ भी नहीं है, क्लियर ये व्यू था निफ्टी का, ये स्विंग आपका ब्रेक हो निफ्टी का बहुत क्लियर था। इस स्विंग पे अपन कुछ क्वांटिटी ऐड कर सकते हैं और अगर मार्केट ये स्विंग ब्रेक किया फिर तो मार्केट आपका जाना ही था। ये बहुत क्लियर एनालिसिस आपको बोला था। फ्लैट ओपन होता, गैप डाउन होता, फ्लैट ओपन होता, गैप डाउन होता, मार्केट में बेरिश होते, लेकिन मार्केट दोनों स्थिति में से ऐसा कुछ भी नहीं किया। फिर निफ्टी कल की क्या स्थिति हमारे लिए होने वाली है, बहुत क्लियर अगर बात की जाए फिर निफ्टी में एक लेवल है आज का हाई, ओके ऑब्वियसली 18,285 का, 18,285 का फ्लैट ओपन होता है, ब्रेकआउट करता है अपर साइड में, बाइंग के लिए कंटिन्यू करेंगे। गैप अप ओपन होता है, गैप फिल करता है मार्केट, अगर बाइंग क्रिएट करके ये जो यहाँ पे जो बनेगा, लाइक जो इसका हाई स्विंग बनेगा उसे ब्रेक करता है, मार्केट में बाइंग बनेगा, बहुत बड़ा गैप अप हो जाता है। मार्केट में प्राइस एक्शन का वेट करना है कि मार्केट क्या ट्रेंड कंटिन्यूशन कर रहा है या प्रॉफिट बुकिंग कर रहा है, दोनों चीजों में से एक चीज देखना पड़ेगा। अब यहीं पर अगर एक स्थिति ये क्रिएट होती है कि मार्केट अगर गैप डाउन ओपन हो जाता है, ओके, तो मार्केट अगर गैप डाउन ओपन हो जाता है तो लास्ट स्विंग अगर देखा जाए, बड़ा बड़ा स्विंग देखें तो ये मार्केट का एक 18,190 लाइक 18,190 का एक लेवल है जो मार्केट में सपोर्ट प्रोवाइड कर सकता है। रीजन है यही लेवल कहीं ना कहीं प्रीवियस टाइम का रेजिस्टेंस था और अगर मार्केट रेजिस्टेंस ब्रेक करता है तो कहीं ना कहीं बाइंग देता ही है, सपोर्ट प्रोवाइड करता है, ठीक है। 175 का रखिएगा, 18,175 का अपन मार्केट में क्या रखेंगे, एक सपोर्ट रखेंगे। तो यहीं कहीं मार्केट में प्राइस एक्शन के बेस पे फिर काम होगा। अभी हाल फिलहाल जैसी क्लोजिंग है उसके अकॉर्डिंग मार्केट को थोड़ा सा अपन बायस रहेंगे बुलिश की तरफ। अब यहाँ पे देख लेते हैं फिन निफ्टी क्या हालचाल है, फिन निफ्टी की क्या स्थिति है मार्केट में, उसको समझ लेते हैं। ओके, फिन निफ्टी के पिक्चर परफेक्ट लेवल्स लगे हैं, लेकिन उसके बाद भी इसका एक्सपायरी तो थोड़ा सा डिटेल में समझा देना भैया। फ्लैट ओपन होता है, ब्रेकआउट होता है, लेवल है आपका नाइनटीन थाउजेंड थ्री हंड्रेड एंड फिफ्टी का अराउंड का लेवल है, ब्रेकआउट होता है, बाइंग बनेगी उन्नीस हज़ार पाँच सौ, नाइनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड तक। गैप अप ओपन होता है, प्राइस एक्शन का वेट करेंगे। मान लीजिए मार्केट अगर एक गैप डाउन ओपनिंग देता है, थोड़ा सा मार्केट में वेट एंड वॉच की स्थिति बनेगी, सपोर्ट बनेगा 19,211 का, 19,211 का। ये फिन निफ्टी का अपना व्यू है।
गाइस अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है सो प्लीज़ इस वीडियो पे एक लाइक कर दीजिएगा। स्ट्रीम पर पहली बार बने चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट कर दीजिएगा। कमेंट करके बताइएगा क्या ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल था। अगर रहा है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट कर दो। मिलो कल मॉर्निंग लाइव में नौ बजे से दिन में तीन बजे तक इसी चैनल पर लाइव आते हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट करके हमारे साथ डेली लाइव में जुड़िएगा। मिलते हैं <coughs> कल।